आप सभी विद्यार्थियों का एक बार पुनः स्वागत है Subhash study centre YouTube channel पर। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे महत्वपूर्ण कवि का जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय और उनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में जो कई बार बोर्ड परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। कहने का अर्थ है इनका जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय और रचनाओं से संबंधित प्रश्न कई बार बोर्ड परीक्षा में आया हुआ है। तो यदि आप कक्षा 12 के विद्यार्थी हैं और आप 2023 बोर्ड परीक्षा की बेहतर तैयारी करना चाहते हैं, अच्छे अंक लाना चाहते हैं, तो आप चैनल के साथ जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप पहली बार आए हों इस वीडियो पर तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों में शेयर भी कर देना है। तो आपके पास यदि है सामान्य हिंदी, आप कक्षा बारह के विद्यार्थी हैं और आपके पास है सामान्य हिंदी, और यदि आपके पास है साहित्यिक हिंदी, और यदि आपने इस वर्ष 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए साहित्यिक हिंदी अथवा सामान्य हिंदी में से किसी एक को चुना है तो, तो आज का यह जीवन परिचय आप सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी का साहित्यिक परिचय, इनका जीवन परिचय जान लेते हैं और इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में जान लेते हैं। उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी परीक्षा में साहित्यिक परिचय यानी जीवन परिचय से संबंधित प्रश्न किस तरीके से पूछा जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉडल पेपर के द्वारा प्रश्न संख्या पाँच खा के अंतर्गत पूछा गया है मॉडल पेपर में, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों पर प्रकाश डालिए। और अधिकतम शब्द सीमा क्या होगी? अस्सी शब्द। और आपको नंबर कितने मिलेंगे? पांच नंबर यहां से मिलेंगे जब आप दिए गए तीन विकल्पों में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय, जीवन परिचय और उनकी रचनाओं के बारे में लिखेंगे तो आपको पांच नंबर यहां से मिल जाएंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं विकल्प में भी दिया गया है अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध, और मैं आपको बताऊंगा इन्हीं का जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय और प्रमुख रचनाओं के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल आसान शब्दों में मैं आपको इनका जीवन परिचय बताऊंगा, आपको बिल्कुल आसानी से याद भी हो जाएगा और आप वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जीवन परिचय क्या हो जाएगा। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध का जन्म पंद्रह अप्रैल सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के निजामाबाद में हुआ था। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जन्म कब हुआ था? 15 अप्रैल को सन 1865 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के किस गांव में? निजामाबाद में हुआ था। कहाँ हुआ था? निजामाबाद में हुआ था। इनके पिता पंडित भोलानाथ सिंह उपाध्याय तथा माता श्रीमती रुक्मणी देवी थी। इनके पिता का क्या नाम था? पंडित भोलानाथ सिंह उपाध्याय था। और अयोध्यासिंह उपाध्याय जी की माता जी का क्या नाम था? श्रीमती रुक्मणी देवी। और इनकी प्रारंभिक शिक्षा फारसी भाषा में हुई। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी की फारसी भाषा में शिक्षा प्रारंभ हुई थी, यानी इनकी प्रारंभिक शिक्षा किस भाषा में हुई थी? फारसी भाषा में हुई थी। मिडिल उत्तीर्ण करने के बाद आगे की शिक्षा के लिए क्वींस कॉलेज वाराणसी गए, लेकिन अस्वस्थ होने के कारण इन्हें लौटना पड़ा। इन्होंने मिडिल क्लास उत्तीर्ण कर लिया। इसके बाद ये आगे की शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए? क्वींस कॉलेज जो कि वाराणसी में था, वहां पर पढ़ने के लिए गए, लेकिन इनका स्वास्थ्य खराब हो जाने के कारण ये वहां से लौट आए। घर पर ही आपने अंग्रेजी, फारसी, संस्कृत का अध्ययन किया और इन्होंने घर पर ही अंग्रेजी भाषा का, फारसी भाषा का तथा संस्कृत भाषा का अध्ययन किया। हरिऔध जी निजामाबाद में मिडिल स्कूल में अध्यापक तथा काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अवैतनिक शिक्षक रहे। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी निजामाबाद के मिडिल स्कूल में अध्यापक तथा काशी हिंदू विश्वविद्यालय में अवैतनिक शिक्षक रहे। 6 मार्च 1947 ईस्वी में, कब? 6 मार्च 1947 ईस्वी में आपका देहावसान हो गया। तो इनका जीवन परिचय आपको इस तरीके से लिखना है। 6 मार्च 1947 ईस्वी में हरिऔध जी का देहावसान हो गया, अर्थात इनकी मृत्यु हो गई। तो आप ध्यान दीजिएगा कि अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जन्म कब हुआ था? 15 अप्रैल 1865 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के निजामाबाद में हुआ था। और इनके पिता का क्या नाम था? पंडित भोलानाथ सिंह उपाध्याय। और माता जी का क्या नाम था? श्रीमती रुक्मणी देवी था। और इन्होंने घर पर ही अंग्रेजी, फारसी तथा संस्कृत भाषा का अध्ययन किया। और इनकी मृत्यु कब हो गई थी? 6 मार्च उन्नीस ईस्वी को हरिऔध जी की मृत्यु हो गई थी। इनका साहित्यिक परिचय क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क से ही खड़ी बोली काव्य के श्रेष्ठ कवि बने। जब अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आए तभी से ये खड़ी बोली काव्य के श्रेष्ठ कवि बने, क्योंकि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सन 1903 ईस्वी को सरस्वती पत्रिका का संपादन किया था और इनकी साहित्यिक सेवा के कारण ही हिंदी साहित्य सम्मेलन के दिल्ली अधिवेशन का सभापति बनाया गया। अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी की साहित्यिक सेवा के कारण ही इन्हें हिंदी साहित्य सम्मेलन के द्वारा दिल्ली अधिवेशन का सभापति बनाया गया और इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं जो कि बोर्ड परीक्षाओं में कई बार पूछी भी जा चुकी हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहली रचना है प्रिय प्रवास, दूसरी रचना है वैदेही वनवास, तीसरी है रस कलश, पारिजात, चोखे चौपदे, चुभते चौपदे, पवन दूतिका, अधखिला फूल, ठेठ हिंदी का ठाठ आदि। ये कुछ इनकी प्रमुख रचनाएं हैं और मैंने एकदम सीरियल से लिखा है। कहने का अर्थ है आपको याद करने में आसानी हो, इसलिए मैंने यहाँ पर सीरियल से लिखा है। प्रिय प्रवास, वैदेही वनवास, रस कलश, पारिजात, चोखे चौपदे, चुभते चौपदे, पवन दूतिका, अधखिला फूल, ठेठ हिंदी का ठाठ आदि। ये कुछ इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको अयोध्यासिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जीवन परिचय लिख देना है, यानी अपनी नोट्स में और अपनी परीक्षा में। और इस तरह से आप साहित्यिक परिचय और इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में लिख सकते हैं और आप जीवन परिचय से संबंधित नंबर पक्के कर सकते हैं। आप चैनल के साथ जुड़ें और 2023 बोर्ड परीक्षा की बेहतर तैयारी करना स्टार्ट कर दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। जय हिंद।